हेलो दोस्तों, जय हिंद, आप सभी का स्वागत है। आज हम देखिए इंग्लिश में आज हम मेन वर्ब को plural से singular बनाने के नियम पढ़ेंगे। दरअसल आपने आप सुना होगा कि अगर आपने एक टेंस सुना होगा प्रेजेंट इंडेफिनिट, जिसमें हम अगर हम अगर टेंस बनाते हैं वो है बाजार जाता है तो ही गोज टू, तो उसमें गो में जो है उसमें ई एस क्यों लगाते हैं, उसे singular क्यों बनाना पड़ता है। दरअसल क्या होता है कि जितनी भी जितनी भी मेन वर्ब है, अर्थात जितनी भी मुख्य क्रियाएं वो सभी plural फॉर्म में ही होती हैं, अर्थात वो सभी बहुवचन में ही होती हैं मेन वर्ब, ठीक है ना। तो इसीलिए हमें उसे singular बनाने की आवश्यकता पड़ती है। तो आज हम यही नियम पढ़ेंगे कि मेन वर्ब को मेन वर्ब को plural से singular बनाने के नियम। तो नियम हम डाल लेते हैं। ये इंग्लिश इंग्लिश का यदि हम बात करें, हैशटैग बना के यदि हम शुरुआत करें तो वह होता है मेन वर्ब को plural से मेन वर्ब को plural से singular बनाने के नियम, बनाने के नियम अंडरलाइन कर लेंगे। तो आज हमको ये पढ़ना होगा कि मेन वर्ब को plural से singular बनाने के नियम। दरअसल हमने आपको बताया कि आवश्यकता क्यों पड़ती है। जब हम प्रेजेंट इंडेफिनिट पढ़ते हैं तो उसमें जैसे वह मार्केट जाता है तो ही गोज टू मार्केट, हमें गो में ई एस लगा दिया, अर्थात तो उसे हमने singular बना दिया। यानी जो सब्जेक्ट यानी singular होता है तो हमें singular के साथ हमें मेन वर्ब को भी singular बनानी पड़ती है। तो इसलिए हमें आवश्यकता पड़ती है मैन मेन वर्ब को singular बनाने की, ठीक है ना। आप याद रखिए, एक नोट करके लिख लिए जितने all main verbs is plural, जितनी भी मेन वर्ब होती हैं वो सभी की सभी plural फॉर्म में होती हैं। तो एक हम नोट करके लिख लेंगे, note all main verbs, all main verbs are in plural form, are in plural form, plural forms. जितनी भी मेन Verbs होती है वो सभी plural फॉर्म में होती हैं। तो हमें इसे हिंदी में भी लिख लिख सकते हैं। सभी मुख्य क्रियाएं सभी मुख्य क्रियाएँ बहुवचन में होती हैं, बहुवचन में होती हैं, इसलिए हमें उसे singular बनाने की आवश्यकता पड़ती है। तो सभी जितनी भी मेन वर्ब होती हैं सभी मुख्य क्रियाएँ बहुवचन फॉर्म में, बहुवचन रूप में होती हैं, ठीक है ना, बहुवचन में होती हैं या बहु-, बहुवचन रूप में होती हैं, बहुवचन रूप में होती हैं, तो इसीलिए हमें उसे singular बनाने की आवश्यकता पड़ती है। तो पहला पॉइंट, यदि हम इसके रूल में यदि हम बात करें तो यदि पहला रूल की हम बात करें तो जैसे आपने देखा होगा, जैसे वॉच में ई एस लगाते थे, गो में ई एस लगा देते हैं ना, मैं प्ले में एस लगाते थे। दरअसल हम देखेंगे कि, अ, जैसे प्ले होता है तो उसमें एस लगा देते हैं ना, और वॉच होता है तो उसमें ई एस लगाते हैं। तो ये हम कब ये इनको ई एस लगाते हैं, कब एस लगाते हैं, कब आई ई एस लगाते हैं, किस फॉर्म में हम बदलते हैं। तो इस तरह के हम आज रूल पढ़ेंगे। पहला रूल हम पढ़ लेते हैं एग्जाम्पल के तौर पर। सबसे पहले हम एग्जाम्पल लेंगे, तो एग्जाम्पल लेंगे तो पहला आता है watch, W A T C H. Watch का यदि हम ये वॉच है जो मेन वर्ब है, ये हमने आपको बताया जितनी भी मेन वर्ब होती हैं वो सभी plural फॉर्म में होती हैं। तो वॉच जो है, वॉच माने देखना होता है, तो ये plural है, इसको हम singular बनाने, बनाएंगे तो ई एस लगा देंगे, W A T C H E S, अर्थात हमने ई एस लगा दिया, हमने ई एस लगा दिया ये। तो ये हमने वॉच को plural, मैन, मेन वर्ब जो थी वो plural फॉर्म में थी, उसे हम singular बनाने के लिए ई एस लगा दिया। इसी तरह हम गो को लिखते हैं, गो को तो गोइश हो जाता है, है ना, इसमें भी ई एस लगा दिया, क्लियर है। ये इसी तरह यदि हम पास को करते हैं, पास, गो माने जाना, जाना कि हमने उसको ई एस बनाकर हमने singular फॉर्म में बना लिया मेन वर्ब को, इसीलिए पास होता है तो पास को पासेस कर देते हैं, पासेस। तो ये रूल बन जाता है। यदि मेन वर्ब के अंत में, यदि मेन वर्ब के अंत में एस हो, सी एच हो, एक्स हो, ओ हो, जेड हो, तो हम मुख्यतः ई एस लगा के उसे हम singular बना लेते हैं, singular मेन वर्ब बना लेते हैं। तो हम रूल लिख लेते हैं, है ना। ये जो मैं एग्जांपल लिख रहा हूँ, ये आप रूल लिखने के बाद आप इसे, आ, रूल जैसे ही मैं लिखा दूँ उस रूल के बाद आपको एग्जांपल लिखना है। ये एग्जांपल मैं इसलिए पहले ले लेता हूँ, ले लेता हूँ इसलिए आपको समझाने के लिए, राइट। चलिए, तो एग्जाम्पल के यदि हम रूल के तौर पर लिखें तो रूल वन लिखेंगे। Rule, rule one, rule one क्या, क्या कहता है, यदि मेन वर्ब के अंत में, यदि मेन वर्ब, यदि मेन वर्ब के अंत में, यदि मेन वर्ब के अंत में अर्थ है लास्ट में, लास्ट में एस हो, डबल एस हो, सी एच हो, एक्स हो, जेड हो, ओ हो, ई टी सी हो, तो यदि मेन वर्ब के अंत में यानी लास्ट में एस हो, डबल एस हो, सी एच हो, एक्स हो, जेड हो, ओ हो, ई टी सी हो, तो हम मेन वर्ब के लास्ट में ई एस जोड़कर ई एस ई एस जोड़कर मेन वर्ब को मेन वर्ब को singular बनाते हैं। singular मेन वर्ब बनाते हैं। तो ये रूल बन जाता है। क्लियर है? अगर that is करके हम यदि लिखना चाहें तो S double S C H X Z O E T C यदि ये मेन वर्ब के अंत में आते हैं तो हम मुख्यतः हम उससे ई एस मुख्यतः क्या है, हमेशा बनाते हैं, ये ई एस जोड़ के हम उसे singular मेन वर्ब बना लेते हैं राइट इसी तरह का। तो ये सबसे पहले आपको ये रूल लिखें, रूल वन लिखें। यदि मेन वर्ब के अंत में लास्ट में S O double S O C H O X O Z O E T C हो तो हम मेन वर्ब के लास्ट में ई एस जोड़कर मेन वर्ब को singular मेन वर्ब बना लेते हैं। तो सबसे पहले आपको रूल लिख के उसके बाद एग्जाम्पल लिखना है। क्लियर है? चलिए नोट डाउन कर लीजिए। एस ओ है ना, डबल एक और लिख सकते हैं, एस एच ओ, इस तरीके। तो हमने अभी हमने अब देखा कि सी एच है, यानी तो सी एच देखने के बाद हमने क्या देखा कि ई एस हम लगा देते। यदि हमने ओ देखा तो ओ के बाद हम क्या लगाते थे, ई एस लगा देते। इसलिए डबल एस दिया तो उसके बाद हम क्या लगाते थे, ई एस लगा देते। तो मेन वर्ब को हम singular बना लेते, plural फॉर्म से singular फॉर्म बना लेते। तो इस तरीके से हमने इसको देखा। तो आप नोट डाउन कर लें इसे, रूल नंबर वन लिख के और एग्जाम्पल उसके बाद लिखना। क्लियर है? चलिए नोट डाउन कर लिया आपने। चलिए अब रूल नंबर हम सेकंड देखते हैं कि सेकंड रूल नंबर क्या कहता है। चलिए हमने ये आपको सभी बता दिया कि हैशटैग हैशटैग का बना के यदि आप पॉइंट लिखना चाहो तो मेन वर्ब को plural से singular बनाने के नियम। चलिए, और जितनी भी मेन वर्ब होती है वो सभी plural फॉर्म में होती हैं, ठीक है ना। चलिए, और दूसरी कारण मैंने आपका रूल नंबर पहला बताया था, यदि मेन वर्ब के अंत में S O double S O C H O S O X O Z O, तो अंत में हम ई एस जोड़कर उसे हम singular मेन वर्ब बना लेते हैं। अब दूसरा क्या आता है, दूसरा हम एग्जाम्पल के तौर पे ले लेते हैं। आपने एक एक मेन वर्ब देखी होगी try, right, try, example try, T R Y. तो ट्राई को क्या दरअसल ट्राइस कर देते हैं, ट्राइस, बाई को हटाकर ई एस लगा देते। तो ये कब लगाते हैं ई एस, ये हमें देखना होगा। यदि मेन वर्ब के अंत में, मेन वर्ब के अंत में बाई हो, वो बाई से पहले कॉन्सोनेंट हो, क्या कहना चाह रहा हूँ, यदि मेन वर्ब के अंत में बाई हो, बाई से पहले कॉन्सोनेंट हो, तो बाई को हटाकर आई ई एस लिख देते, तो ये रूल बन जाता है। तो मैं रूल लिखा देता हूँ आपके, देखिए मैं रूल लिखाने, आप लिखो रूल ना लिखो, लेकिन आपको ये दिमाग में होनी चाहिए। ये मैं रूल लिखाने का अर्थ मेरा ये हो जाता है, जब कभी आप रिवीजन करना चाहो तो उसे देख पाओ। तो मैंने बस इतना दिमाग में रखना है कि यदि मेन वर्ब के अंत में बाई हो, यदि मेन वर्ब के अंत में बाई हो तो उसे singular मेन वर्ब बनाने के लिए बाई हटाकर, यदि बाई हटाकर I S लगा देते, राइट। चलिए मैंने हम रूल लिख लेते हैं, रूल नंबर सेकंड।
Rule second, rule second क्या कहता है? यदि या if, if main verb, main verb के लास्ट में, लास्ट में वाई हो और वाई से पहले, वाई से पहले कॉन्सोनेंट हो, कॉन्सोनेंट, कॉन्सोनेंट हो, कॉन्सोनेंट, कॉन्सोनेंट या व्यंजन, राइट, व्यंजन हो, तो हम वाई को हटाकर अर्थात रिमूव कर कर, रिमूव, रिमूव हटाकर वाई के प्लेस पर, प्लेस पर I S लिख देते हैं, I S लिख देते हैं, तो वह singular बन जाती है, तो वह मेन वर्ब singular बन जाती है। इस तरीके हमने रूल देखा। Rule number second, rule number second क्या कहता है? यदि मेन वर्ब के अंत में बाई हो, बाई से पहले कॉन्सोनेंट हो, तो हम बाई को हटाकर I S singular main verb बना लेते हैं। ये हमारा रूल नंबर सेकंड हमारा कहलाता है, राइट। चलिए, तो ये आप, अ, रूल नंबर सेकंड करके आप रूल लिख लिए, उसके बाद एग्जाम्पल लिख लिए नीचे, राइट, नोट कर लिया आपने। चलिए अब हम देखते हैं सेकेंड, थर्ड रूल नंबर क्या कहता है। अब ये इन दोनों को छोड़ के, यानी ऊपर वाले दोनों को नियमों को छोड़ के बाद बाकी सभी मेन वर्ब में एस लगाकर हम उसे singular मेन वर्ब बनाते हैं। क्लियर है? चलिए नोट कर लिया। चलिए दूसरा रूल नंबर देखिए, मैंने सेकंड मैंने आपको बहुत बेहद सिंपल है। यदि मेन वर्ब के अंत में बाई हो, है ना, मेन वर्ब ट्राई, ट्राई माने क्या होता है, कोशिश करना होती है, हिंदी अर्थ अगर देखें तो ट्राई का अर्थ क्या होता है, कोशिश करना। तो ट्राई हमने देखा तो ट्राई के अंत में क्या होता है, बाई था, बाई के पहले यदि कॉन्सोनेंट हो, कॉन्सोनेंट उसमें क्या था, आर था, है ना, ट्राई में, तो बाई को, यानी बाई को हटाकर उसके स्थान पर क्या कर देता, आई ई एस कर देते, तो वह singular मेन वर्ब बन जाती है। क्लियर है? चलो यदि हम अब हम रूल नंबर थर्ड देख लेते हैं।
रूल थर्ड, रूल थर्ड क्या कहलाता है? यदि मेन वर्ब के अंत में ऊपर वाले दोनों नियमों को छोड़ के बाद बाकी सभी में एस लगाकर हम singular मेन वर्ब बनाते हैं या singular मुख्य क्रिया बनाते हैं। क्लियर है? चलिए एग्जाम्पल यदि हम लेना चाहें तो एग्जाम्पल होगा रीड। रीड, रीड का यदि singular मेन वर्ब बनाएँगे तो क्या हो जाएगा? रीड्स हो जाएगा, है ना। इसी तरह के यदि हम दूसरा एग्जाम्पल ले, लेना चाहें तो प्ले हो जाएगा। प्ले का यदि हम singular मेन वर्ब बनाएँ तो प्लेस हो जाएगा, प्लेस यानी अंत में एस लगा दिया। क्लियर है? इस तरीके से हमने आपको दो, ऊपर के दोनों नियमों को छोड़ के बाद बाकी सभी में एस लगाकर, बाद बाकी सभी मुख्य क्रियाओं में एस लगाकर हम उसे singular मेन वर्ब बनाते हैं। क्लियर है? चलिए दूसरा एग्जाम्पल यदि हम लेसन तीसरा एग्जाम्पल लेना चाहें तो राइट हो जाएगा। राइट, राइट माने लिखना होती है, तो राइट का क्या हो जाएगा? राइट्स हो जाएगा। तो इस तरीके के हमने ये, ये मेन वर्ब जो plural है उसको हमने singular एस लगा के हमने उसको singular बना लिया। तो इसमें रूल अगर यदि हम देखना चाहें तो रूल यही बन जाता है कि ऊपर वाले दोनों नियमों को छोड़कर, ऊपर वाले दोनों नियमों को छोड़कर कौन, जो मैंने आपको बताया कि S O, S O, C H O, double S O है ना, एक्स ओ, जेड ओ, उसके अंत में यदि अंत, मेन वर्ब मतलब लास्ट में शुरू होती हो तो उसको ई एस जोड़कर हम उसको आ, मैं singular मेन वर्ब बना लेते हैं। दूसरा नियम क्या था कि दूसरा नियम यह था कि यदि मेन वर्ब के अंत में बाई हो, बाई से पहले कॉन्सोनेंट हो तो हम कॉन्सोनेंट यानी बाई को हटाकर I S लगा के हम singular मेन वर्ब बना लेते हैं। उस वही दोनों नियमों को छोड़ के बाद बाकी सभी में मेन वर्ब में एस लगाकर हम singular मेन वर्ब बना लेते हैं। क्लियर है? चलिए तो हम रूल लिख लेते हैं। रूल का ये क्या, रूल थर्ड में ये कहना चाह रहा है, यदि ऊपर वाले दोनों नियमों को छोड़ के ऊपर वाले दोनों नियम, नियमों यानी Rules को छोड़कर बाकी, बाकी का अर्थ है जो रेस्ट जितनी भी बची, रेस्ट मेन वर्ब में, रेस्ट मेन वर्ब में मुख्य क्रिया में एस लगाकर singular मेन वर्ब बनाते हैं, singular मेन वर्ब बनाते हैं। तो ये रूल हो जाता है। एग्जाम्पल हमने आपको बता दिया, रीड, रीड का रीड्स हो जाएगा, प्ले का प्लेस हो जाएगा, राइट का राइट्स हो जाएगा। तो ये रूल नंबर मेन वर्ब के जो मैंने आपको बताया है कि मेन वर्ब को, जितनी भी मेन वर्ब होती है वो सभी plural होती है। मेन वर्ब को plural से singular बनाने के नियम ये केवल और केवल ये तीन ही नियम है, इसके अलावा चौथा नियम बनता ही नहीं है मेन वर्ब का। तो ये मैंने आपको मेन वर्ब को plural से singular बनाने के नियम मैंने आपको बता दिया। अब इसका अपोजिट यदि हमने अगर हम नाउन में बात करें, पहले आप इसको नोट कर लें, फिर हम नाउन की बात करते हैं। मुख्य क्रिया, ठीक है ना। चलिए, तो ये हमने मेन वर्ब के, मेन वर्ब को plural से singular बनाने के नियम देख लिए। अब हम इसी के अपोजिट यदि हम नाउन की बात करें, क्या बात करें, नाउन की बात करें, तो नाउन जितनी भी होती हैं वो सभी singular होती हैं। यदि हमें उसको plural बनाना होता है तो उसमें एस लगाना पड़ता है, कहीं ई एस लगाना पड़ता है, कहीं I S लगाना पड़ता है, कहीं वी ई एस लगाना पड़ता है। इस तरीके का हम नियम उसमें भी पढ़ेंगे। क्लियर है? चलिए, तो ये हमने आपने हमने ये वाला केवल मात्र था, तो ये मेन वर्ब को plural से singular बनाने के नियम आज हमने देख लिए। अब नेक्स्ट LECTURE में यदि हम देखेंगे तो नाउन को, singular नाउन को plural नाउन कब बनाते हैं, तो हम ये नेक्स्ट LECTURE में देखेंगे। क्लियर है? Thank you very much.